नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने पसंदिदा यूट्यूब चैनल पर जहां हम लाते हैं आपके लिए सेहत और सुन्दरत से जुड़ी अद्भुत जानकारी आज के इस वीडियो में हम जानेंगे बालों को लंबा और घना करने के कुछ बहतरीन और प्राक्रितिक तरीके अगर आप भी चाहते हैं कि आपके बाल लंबे, मजबूत और चमकदार हों तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें हम आपको कुछ ऐसे घर नुस्के, सही, खान, बान और बालों की देखभास से जुड़ी मत्रपूर जानकारी देने जा रहे हैं जो आपके बालों को खुबसूरत और आकरसक बना सकते हैं तो चलिए बिना किसी देरी के सुरू करते हैं पहला उपाए, दोस्तो दहे और नीबू दोनों ही बालों के लिए बहुत ही उपयोगी होते हैं और इसका परियोग डेंडर से चुटकारा दिलाने वाला भी होता है दहे में दो नीबू निचोड कर पेस्ट बना कर तयार कर लें और इस पेस्ट को बालों की जड़ो पर हाथों से अच्छे से लगाएं और फिर 15 मेट तक मसाज करें पेस्ट को एक से लिए घंटे तक बालों में लगा रहने दें और इसके बाद हलके गुंगुने पानी से बालों को अच्छी तरह से धुल लें इससे आपको बालों का रूखापन और डेंडर दूर हो जाएगा दूसरा उपाय अंडे की जर्दी का इस्तमाल बालों को लंबा करने के लिए आप अंडे का इस्तमाल कर सकते हैं अंडे में प्रोटीन सबसे अधिक होता है जो बालों की देखवाल के लिए पोसर के रूप में आवस्सक होते हैं इसमें बायोटीन, लेसिथीन और पोलेट जैसे पोसर्टत भी होते हैं साथी अन्न बिटामिन जैसे की E, K और D भी होता है इसमें मौझूद एमेनो एसिड बालों के विकास को बढ़ावा देने के साथ बालों को पोसर भी देता है इसके लिए आप दो अंडे की जर्दी यानि की पीला वाला भाग एक कटोरी में डालें इसमें एक बड़ा चमच औलियो आयल भी डालें और इस अच्छी तरह से फेट लें फेटने के बाद आप इस अपने बालों और बालों की जड़ों में अच्छी तरह से अपलाई करें आदे घंटे के लिए छोड़ दें फिर किसी माइड सेंपू से बालों को धुल लें नीमित रूप से इस नुस्के को आजमा कर देखें आपके बाल बहुती जल्द हेल्दी साइनी मजबूत होने के साथ ही बालों का ग्रोध भी बढ़ने लगेगा तीसरा उपाए मेथी दाने का इस्तमाल बालों मेथी दाने का इस्तमाल फाइदमन साबित होता है बालों की लंबाई और क्वाइल्टी अच्छी करने के लिए हफते में एक से दो बार आप मेथी के मास्क का परियोग जरूर करें इसे बनाने के लिए आपको 2-3 चमच मेथी की दाने को रात बर के लिए पानी विवोकर रखना होगा और सुवह इसका पेष्ट बनाना होगा और इस मेथी के पेष्ट को आप अपने बालों पर अच्छे से लगाएं करी 30-40 मेंट के बाद अपनी बालों को धूलें ऐसा करने से आपके बालों में ग्रोथ होगी चौथा उपाए सेव के सिर्के का इस्तमाल जैसे जैसे आप अपने बालों को धोती हैं वो ऐसे जैसे आपके बालों से प्राक्रितिक पेल दूर होता चला जाता है और आपके बालों में खासकर सर्जी के मौसम में ड्रेंडप और सुस्की हो जाती है परन तो इस समस्द सुटकारा पाने के लिए सेव के सिर्के का सहारा लिया जा सकता है क्योंकि ये बालों से गंदगी धूर और सैंपू डिटर्जेंट को दूर करता है और बालों के pH अस्तर को नियंतृत करता है साथी बालों को जड़ने से भी रोक देता है पहले आप अपने बालों को सेंपू से धूलें और फिर इसे के सिर्के को पानी में मिला कर आखरी में से अपने बालों को धूलें ऐसा करने से बालों से डेंडर दूर हो जाते हैं दोस्तों आप इसी तरह की हिल्थ से जुड़े और भी वीडियो को देखना चाहते हैं तो हिल्थ वाला एक्टीव चैनल को सस्क्राइब करें और वेल आइकन को दबा कर आन अटिपिकेशन को जरूर आन कर लें दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और सेर करना ना भोलें और किसी भी तरह का अगर सवाल हो तो कमेंट करके जरूर पूछें पांचवा उपाए बालों में आउले का इस्तमाल विटामिन सी, आइरन और इंटी ऑक्सिटन से भरपूर आउला बालों के विकास में बहुत ही लाबकारी होता है आप एक से दो चमच आउले पाउडर या फिर दो आउला फल को पीस कर गरम नारियल या सरसो के तेल में मिला कर बालों में लगा सकती है कोशिस करें कि कुछ मट के लिए तेल में आउलों को फेट कर रखें ठंदा होने के बाद इससे अपने बालों में लगाएं इसकल्पे की मालिस करें करीब ये एकसिडियर घंटे के बाद बालों को धूलें ऐसा करने से इसकल्पे में बरसुक्लेशन को बढ़ावा मिलेगा बालों के रों को पोसर देगा बेंदफ और फंगस को रोक सकेगा और जल्दी बाल बढ़ाएगा भी दोस्तो बाल हमारे खुबसूरती का सबसे आहम इस्सा होते हैं हर महिला चाहती है कि उसके बाल लंबे, काले और घने हो लेकिन गलत खान पान, खरार जीवन सैली, परदूसर और गलत प्रोड़क्ट के इस्तमाल के कारड़ बाल कमजोर होते जाते हैं और काफी जादा जढ़ने लगते हैं हेर फॉल की होज़े से बालो की ग्रोध में कमी हो जाती है और बाल काफी पतले भी हो जाते हैं इस परसानी सिर्फ शुटकारा पाने के लिए कई महिलाएं तरह तरह के प्रोड़क्ट का इस्तमाल करती हैं और महेंगे हेर ट्रीटमेंट करवाती हैं लेकिन फिर भी मनचाहा रिजल्ट नहीं मिल पाता है वही कई बार इसका साइड इफेक्ट भी देखनों को मिल जाता है ऐसे में बालो की ग्रोध को बढ़ाने के लिए आप बताये गए पांच उधरली उपाई मेंसे किसी भी एक को अपना सकते हैं मिलते हैं अगली वीडियो में ऐसी किस तर अच्छे जनकारी के साथ तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें धान्यवाद